नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 10 जुलाई का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC और 10 स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का हमारा सेशन। आगे बढ़ने से पहले आप लोग बता दें, UPSC का 25 जुलाई से ढाई महीने का नया पेड ग्रुप हमारा चालू हो रहा है। EPFO का जो है ऑलरेडी हमने अनाउंस कर दिया, 15 जुलाई से आखिरी पेड ग्रुप चालू होने वाला है। ठीक, टेस्ट सीरीज भी आप लोग इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। ठीक, और देखिए हमारी जो है सोशल मीडिया के कई सारे हैंडल हैं, इंस्टाग्राम पे हैं हम, टेलीग्राम पे हैं, only current affair, study for civil services और ओनली UPSC आप सर्च करिएगा, मिल जाएगा आप लोगों को। आज के हमारे जो Topics प्रीलिम्स और मेंस दोनों में आ सकते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, वो है कि केंद्रीय सूचना आयोग यानी कि Central Information Commission संबंधित क्या न्यूज में आया, क्या इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें एक साथ मैं आपको बताऊंगा। India और यूरोपियन यूनियन का सहयोग जो है agriculture में, ठीक, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी ने बात करी, यूरोपियन यूनियन के जो agriculture का जो बंदा है, जो बंदे हैं, उन्होंने उनसे बात करी, क्या बातचीत हुई, किस पे फोकस है, ये सारी चीजें देखेंगे। Tele-Law Programme, ठीक, Tele-Law Programme, इसी पे आज हमारा जो है क्वेश्चन भी है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा, पढ़िएगा, इंपॉर्टेंट है काफी, ठीक। और इसके बाद जो है Indemnity इशू, ठीक, अब क्या है, यूएसए ने बोला था कि हम वैक्सीन देंगे, डोसेस देंगे कई सारे देशों को, India को भी उसमें बोला था कि देंगे, लेकिन Indemnity यानी कि क्षतिपूर्ति संबंधों के मुद्दे से की वजह से अभी डिले हो गया है, ठीक, तो ये वाली बात है। और Kerala में Zika virus 2018 में काफी ज्यादा ये न्यूज में था, फिर से ये न्यूज में है। Kerala में 15 केसेस Zika virus के आ चुके हैं। पहला हमारा जो आज का टॉपिक है वो है केंद्रीय सूचना आयोग CIC यानी कि Central Information Commission. कंटेक्स्ट अभी ये है, सुप्रीम कोर्ट ने पुनः एक बार याद दिलाया है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि मेरे भाई जो भी इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स हैं, ठीक, पहली बात तो यह है कि आपका Central Information Commission जो है ये राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई के अंतर्गत, इस कानून के अंतर्गत एक बनाए गए हैं ये पोस्ट, तो इसकी जो भी वैकेंसी है, ठीक, आपका जो भी पेंडेंसी है केसेस का, उन सबको पूरा करो। ये हमने 2019 में आपको बोला था जल्द से जल्द करने के लिए, अभी तक आपने नहीं किया है, ठीक। अब हर चीज का एक बहाना कोरोना तो नहीं हो सकता भाई, ठीक है ना। तो आप ये कह दो कि उसकी वजह से लंबित हो गया, डिले हो रहा है, तो ऐसा नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर से ये चीज़ बोला, डायरेक्ट किया है, आदेश दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप नियुक्ति करिए, इंफॉर्मेशन दीजिए कि जो है नियुक्ति कितनी हुई, इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स की वैकेंसी कहाँ पर है, ठीक, रिक्त स्थान कौन सी हैं और पेटेंसी कितने केसेस की बची हुई हैं इंफॉर्मेशन कमीशन के पास में, जो कि आपका आरटीआई के अंतर्गत सबसे बड़ी जो है न्यायिक निकाय है, यानी कि एडजुडिकेटरी बॉडी है। ठीक, देखिए इशू क्या है इसमें, इशू यही है, 2019 में बोला गया था, अभी तक किया नहीं, और तब भी कोर्ट ने कहा था जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स में भी होते हैं, ठीक, तो उनकी वैकेंसी पूरी करो पारदर्शी तरीके से, टाइमली मैनर में, यानी कि समयबद्ध के तरीके से, क्यों नहीं कर रहे हो आप, ठीक। और 2019 में एक्चुअली क्या हुआ था कि राइट टू इंफॉर्मेशन को जो सरकार ने इस एक्ट नया जो है संशोधन इसमें कई सारे लाए थे, तो वो वाला इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप लोगों को जो रिवाइज करना चाहिए कि दो जो है 2019 में जो नए संशोधन आए थे उसने किस तरीके से उनके चैलेंजेस क्या-क्या थे। ये बोला गया था कि डाइल्यूट कर दिया गया है काफी, केंद्रीय सरकार ने अपनी जो है पावर बढ़ा ली है इंफॉर्मेशन कमिश्नर और इन सब के, अगर आप उनके उसमें देखोगे तो काफी जो है सेंट्रल केंद्र गवर्नमेंट के पास में जो है सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर हो गई है, वो जैसा चाह रहे हैं वैसे कर रहे हैं। उसमें एक चीज जो सबसे बड़ा मतलब वो था कि उन्होंने एक तो टर्म जो था पहले 5 साल निर्धारित था, फिर इन्होंने लॉ में तो ये बताया, संसद में जो लॉ पास हुआ ये बताया कि लॉ अब हम टर्म कोई नहीं है, बस पैंसठ साल से पैंसठ साल के बाद काम नहीं कर सकते, रीअपॉइंट नहीं हो सकते। लेकिन फिर उन्होंने इस समय टर्म नहीं बताया, कानून ने टर्म नहीं बताया, फिर से रिपीट कर रहा हूं। लेकिन फिर जब इन्होंने डेलीगेटेड लेजिस्लेशन लेके आए, रूल्स लेके आए, ठीक, जो सरकार लेके आती है, तो आपका कानून कहां से पास हो, कहां से पास होता है? आपका संसद से पास होता है, पार्लियामेंट से, सरकार उसका एक हिस्सा होता है, ठीक है। अब लेकिन जो रूल्स होते हैं जिसको डेलीगेटेड लेजिस्लेशन या फिर जो है सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन या फिर अधीनस्थ कानून अधिनियम कहते हैं, जब रूल आया तो उसमें यह बताया गया कि जो है आपके जो कमिश्नर्स हैं ये इनकी 3 साल की अवधि होगी या फिर जो है 65 साल तक ये कर सकते हैं और रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता। ये पूरी जो है बेसिक नॉलेज है या इसकी इंफॉर्मेशन हो गई, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपका 3 मंथ का टाइम दिया है सेंट्रल को कानून, ये सुप्रीम कोर्ट ने कि भैया ये फिल विल करो जितनी वैकेंसीज हैं। Central Information Commission जो है आपका 2005 में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो है उससे बनाया गया था। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ना कि संवैधानिक निकाय नहीं है, ठीक, ये वाली बात है। और कमीशन जो है आपका जो सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन जो है उसमें एक चीफ होता है और बाकी 10 इंफॉर्मेशन होते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते, ठीक। तो टोटल कितने हो गए, 11 लोग हो गए।
और इनको प्रेसिडेंट जो है, राष्ट्रपति हमारे जो है अपॉइंट करते हैं, लेकिन रिकमेंडेशन देने के लिए एक कमेटी बनाई जाती है। ठीक, कमेटी में कौन कौन होते हैं? एक तो हेड आपके हो गए प्राइम मिनिस्टर, दूसरे हो गए leader of opposition of the largest single opposition body. ठीक, तो जैसे कि खड़गे जी थे, मुझे यहाँ तक याद आ रहा है, कांग्रेस के, और एलओपी हो गया, लीडर ऑफ अपोजिशन पार्टी हो गए, और उसके अलावा जो है एक कैबिनेट मिनिस्टर होगा यूनियन का, ठीक, जिसको कि प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करेंगे। ठीक है, तो ये लोग की एक कमेटी होती है, फिर इस कमेटी से निर्णय आता है, ठीक है, और फिर जो है उस निर्णय पे प्रेसिडेंट जो है अपना रिकमेंडेशन दे, मतलब इस रिकमेंडेशन पे प्रेसिडेंट डिसीजन लेते हैं, अपॉइंट करते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इंफॉर्मेशन जो चीफ Information कमिश्नर और बाकी इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को, सूचना आयुक्तों को। ठीक, इनका टर्म नहीं बताया गया था, वैसे रूल्स में तीन साल का बताया गया, पैंसठ साल तक, और रीअपॉइंटमेंट यानी कि पुनः नियुक्ति जो है नहीं हो सकती है। इनके काम यही है भाई साहब कि रिसीव करना इन, और इंक्वायर करना। कोई कंप्लेंट आ गई, किसी पर्सन ने कंप्लेंट कर दी आरटीआई के अंतर्गत कि हमको नहीं मिली इंफॉर्मेशन, या फिर क्या क्या कारण है मैं बताऊंगा, तो इस पे जो है आप जो है उस कंप्लेंट को रिसीव करो और इंक्वायरी बैठाओ। ठीक, उस पर देखो कि भैया क्यों नहीं हो रहा है, और इंक्वायरी करते समय जो है कमीशन जो है ये आपका चीफ आपका Central Information Commission जो होता है वो सिविल कोर्ट की तरह काम करता है, पावर होती है, यानी कि ये क्वासाई जुडिशियल बॉडी भी है। कई लोग पूछते हैं क्वासाई जुडिशियल बॉडी जो है अर्धन्यायिक जो है निकाय भी है, यानी कि ये जो है आपका आरटीआई को इंटरप्रेट कर रहा है। जैसे सुप्रीम कोर्ट जो कई सारे कानून होते हैं तो उनको इंटरप्रेट करता है, संविधान को इंटरप्रेट करता है, वैसे ही इस पर्टिकुलर आरटीआई जो एक्ट है उसको इंटरप्रेट करता है। और चूंकि ये पूरी जो आपका जुडिशियल बॉडी तो कोई है नहीं, तो इसको इसीलिए जो है आपका अर्धन्यायिक जो है निकाय बोला जाता है, यानी कि क्वासाई जुडिशियल बॉडी बोला जाता है। समझ में आ गई बात? सिविल कोर्ट की तरह काम करता है, ये डॉक्यूमेंट मंगा भी सकता है, लोगों को बुला भी सकता है अपने पास, इसके पास पावर होती है कि कंप्लायंस भी, जो डिसीजन लिया उसको कंप्लायंस भी करा सकता है पब्लिक अथॉरिटीज से कि भैया ये चीज़ मैं बोल रहा हूँ इसको करो, ठीक। और अब कंप्लायंस कराने के लिए, कंफर्मिटी के लिए जो है ये मतलब आपका स्टेप्स भी ले सकता है। ठीक, पहली बात यह है कि अपना डिसीजन देगा, डिसीजन को इम्प्लाई भी कर सकता है। देखो ये एक चीज़ हमेशा चलती आई है, ये बोला गया है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन से पारदर्शिता तो आ गई लेकिन अकाउंटेबिलिटी नहीं आई। ठीक, ये पहले था 2005 में। अकाउंटेबिलिटी इसलिए नहीं है कि भैया अगर किसी को पता चल गया कि गड़बड़ हुई है तो उसको कुछ पनिशमेंट कुछ तो होना चाहिए उसके खिलाफ। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ये बोला जाता था कि उनको और ज्यादा जो है ताकत पावर देनी चाहिए, ठीक, जो कि कई लोग तो मानते नहीं थे। तो अकाउंटेबिलिटी यानी जवाबदेही नहीं है। अब क्या हुआ 2019 में जब नए संशोधन आए तो उसने और ज्यादा जो है इनकी पावर्स को डाइल्यूट कर दिया, सेंट्रलाइजेशन टेंडेंसी ज़्यादा आ गई, ये बात इसमें कही गई। इनकी ड्यूटी देखिए ये है कि कंप्लेंट को रिसीव करना, इंक्वायर करना, जो कंप्लेंट किसी भी पर्सन ने करी है तो कंप्लेंट किस किस कारण हो सकती है समझ लीजिए कि भैया रिस्पॉन्स ही नहीं मिला, इन्फॉर्मेशन मांगी थी हमने समय सीमा के अंदर नहीं मिला है रिस्पॉन्स, दिलाए दो रे भैया। और उसके बाद जो है अगला ये है कि किसी ने अगर मान लीजिए रिस्पॉन्स दे भी दिया तो उसने <laughs> इन्फॉर्मेशन जो दी है वो तो अधूरी दे दी, भ्रामक यानी कि मिसलीडिंग दे दी, और उसके बाद झूठी भी दे दी, ऐसा बोला उसने, ठीक। वो चेक कौन करेगा भाई? चेक तो चीफ जो Central Information Commission है वो चेक करेगा कि कितना सच है कितना झूठ है, दूध और दूध, दूध का पानी, पानी का दूध, ये सब करेगा, ठीक है। और सबमिट करेगा इंफॉर्मेशन रिक्वेस्ट, मान लीजिए किसी ने पूछा था, ठीक, लेकिन भैया जो पीआईओ है, पब्लिक इंफॉर्मेशन जो ऑफिसर है, वो अपॉइंट ही नहीं है, तभी तो कह रहा है यहाँ सुप्रीम कोर्ट की इनको वैकेंसी खत्म करो। और अगला है कि भैया फी जो भी चार्ज करी जा रही है वो बहुत अनरीजनेबल है, मान लीजिए चाहिए थे दस रुपये, आपने ले लिया हज़ार रुपये, ये क्यों किया? और, और सीधे सीधे मना कर दिया कि नहीं देंगे इन्फॉर्मेशन, जाओ जो करना हो कर लो। तो इन सब कारणों पर जो है Central Information Commission के कार्य होते हैं, ठीक, अगर कोई कंप्लेंट इंक्वायरी करता है तो, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक है, India और यूरोपियन यूनियन के बीच में कोऑपरेशन होना है किसमें? कृषि के क्षेत्र में। आपको पता है कि हमारे जो agriculture मिनिस्टर हैं, अब सिर्फ agriculture मिनिस्टर हैं, वो है नरेंद्र सिंह तोमर जी। इन्होंने मिला, मुलाकात करी मिस्टर जे डब्ल्यू जी से, ये यूरोपियन कमीशन के agriculture वाले मेंबर हैं, ठीक। जे डब्ल्यू इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि नाम थोड़ा सा टफ है, टंग ट्विस्टर टाइप का, जानुश वॉच सी ए चॉफ, चॉफ्स का पता नहीं क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और इन्होंने दोनों डिग्नेटरीज ने डिस्कस किया क्या चीज़, कॉमन एग्रीकल्चरल पॉलिसी, यानी कि जो है आपकी साझा की कृषि नीति जो चल रही है, और जो India में अभी मार्केट रिफॉर्म्स किए गए हैं, ठीक, जो फार्म के लॉज अभी आए जिसपे काफ़ी विरोध भी हो रहा है, इससे संबंधित अपने study for civil services channel पे मैंने जो है वीडियो दे रखा है, आप लोग जाके उसको देख सकते हैं, ठीक। इसके अलावा जो है यूरोपियन यूनियन ने फार्म टू फॉर्क, यानी कि जो है खेत से लेके प्लेट तक जो है पूरा स्ट्रेटजी बना रखी है, कैसे agriculture एक ये कैसे होगा। मान लीजिए देखिए आपने यहाँ पे प्रोडक्ट हार्वेस्ट किया, हार्वेस्ट करने के बाद जो है आप उसको मार्केट करोगे, मार्केट करके तब तो हमारी थाली में आएगा। तो ये सारी स्ट्रेटजी इनकी यूरोपियन यूनियन की है। साथ ही साथ यूएन की फूड सिस्टम जो है समिट हुई, बायलैटरल कोऑपरेशन, इन सब पे बातचीत हुई है, ठीक। अभी जो मेंबर हैं यूरोपियन कमीशन के agriculture वाले, उन्होंने कहा है कि भैया हमने कई सारे कॉमन agriculture नीति जो है, पॉलिसी जो है, उस पर हमने काम किया है, और हम European Union farm to farm fork वाला भाई कांटा होता है ना, जो, जो फार्म टू फॉर्क वाली स्ट्रेटजी हम अपना रहे हैं, ताकि जो agriculture है ये सब करके उद्देश्य क्या है ओवरऑल, कि agriculture को हम सस्टेनेबल यानी कि स्थायी और जो है environment फ्रेंडली यानी वातावरण जो है को नुकसान ना पहुंचे, ऐसा agriculture को बनाना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमारा जो है लक्ष्य ये है कि 25% जो एरिया है यूरोपियन यूनियन के अंतर्गत, ठीक, अब फ्रेंडली कैसे बनाओगे उसको, हम जैविक खेती यानी कि ऑर्गेनिक फार्मिंग बनाना चाहते हैं आपका 2030 तक। हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं agriculture के उन्होंने क्या बोला कि हमें India में agriculture का अगर देखा जाए तो जो छोटे किसान हैं उनका डोमिनेंस ज़्यादा है। जैसे लघु और सीमांत जो किसान है, छियासी प्रतिशत तो ज़्यादातर लघु और सीमांत किसान है जिनके पास पाँच एकड़ ज़मीन भी नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादातर तो ऐसे ही, तो लैंड होल्डिंग्स क्या हुई, बहुत छोटी छोटी हैं, बहुत छोटी छोटी। तो इसकी वजह से एक चीज़ नहीं मिल पाती है, उसका नाम होता है economy of scale. Economy of scale नहीं मिल पाती है। और ये क्या चीज़ है मैं आप लोग को पीछे बता चुका हूँ, आज लो, आप लोग को जो है इसको मुझे एक्सप्लेन करना है कमेंट में करके, ठीक। तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ जो हमारे नरेंद्र सिंह तोमर जी ने बताई कि जो है हमने कई सारे इनिशिएटिव लिए हैं फार्मर्स की इनकम को बढ़ाने के लिए। Agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर फंड हमने बनाया है जिसमें एक लाख करोड़ रुपया जो है डाला गया है, ताकि जो जो भी जो किसान है, ठीक, उसने मान लीजिए कोई उत्पादन किया किसी agriculture कमोडिटी का, तो उसको फार्म गेट से जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बन सकता है, मान लीजिए कोल्ड स्टोरेज हो गया जिसमें आलू आलू रखते हैं पूरे, क्योंकि आलू तो हम लोग बारह मास खाते हैं ना, तो ये वाली बात है। तो जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है मार्केटिंग में लगना है वो सारा कुछ किससे बनेगा आपका, agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से बनेगा। एक लाख करोड़ रुपया दिया गया है। साथ ही साथ ग्रामीण एरियो में बनेगा ये मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर विपणन वाला। साथ ही साथ फॉर्मेशन जो है दस हजार एफ पी ओज यानी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाए जा, जाने की बात करी गई है, ठीक। जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है ना, स्वयं सहायता समूह, वैसे ही जो है एफ पी ओज होते हैं, इसमें फार्मर एक साथ आते हैं तो उनकी आवाज़, क्योंकि छोटे किसान है ना, मैंने अभी तो बताया कि छोटे किसान है छियासी परसेंट, तो अगर ये लोग एक साथ आ जाएंगे तो इनकी आवाज़ बढ़ेगी ज़्यादा, जो है बैंक भी इनको आसानी से लोन दे सकेगा, क्योंकि उनको पता है कि हाँ यार ये लोग कैपेसिटी है अब है इनके पास कि वापस कर सकते हैं, ताकि किसको जो है हेल्प हो सके, छोटे और मार्जिनल जो किसान हैं उनको हेल्प हो सके अपनी जो agriculture प्रोड्यूस है उसको मार्केट करने में। बात समझ में आई, ठीक। तो स्टेप्स काफ़ी लिए गए हैं, ये नरेंद्र जी तो नरेंद्र तोमर जी ही बता रहे हैं ये कि काफ़ी स्टेप भी लिए गए हैं कि agriculture को हम जो है सस्टेनेबल बनाएं, स्थायी बनाएं, environment फ्रेंडली बनाएं। और इसके लिए जो है क्या क्या चीज़ें उन्होंने करी है, एक एप्लीकेशन जो बात करी है नैनो यूरिया की। ये नैनो यूरिया क्या होता है ये बताइए, ठीक है। और ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए यानी जैविक खेती के लिए एक स्कीम भी चलाई गई जिसका नाम है परंपरागत कृषि विकास योजना। उन्होंने ये भी बताया कि हम ये चाहते हैं कि जो गंगा रिवर है, ठीक, गंगा रिवर के इधर पाँच किलोमीटर और इधर पाँच किलोमीटर दोनों तरफ जो है हम चाहते हैं कि जो है जैविक खेती हो पूरे में, ठीक, इन सब में जैविक खेती हो। और इसके लिए जो है ग्यारह लाख जो हमारे फार्मर्स हैं, कृषक हैं, उन्होंने अपना एनरोलमेंट भी करा लिया, नामांकन भी करा लिया, ठीक। नरेंद्र सिंह तोमर जी ने ये बताया कि मैक्सिमम रेसिडुअल लिमिट जो है उसको फिक्स आप कर दीजिए। ये चीज़ उन्होंने यूरोपियन यूनियन के जो agriculture वाले बंदे हैं जे डब्ल्यू जी, उनसे बात करी, कहा कि मैक्सिमम रेसिडुअल लिमिट जो है वो उसको फिक्स कर दो आप, किस पे जो यूज करते हो आप इसका ट्राईसाइक्लाजोल, ट्राईसाइक्लाजोल जो है राइस की क्रॉप में इसकी लिमिट को आप फिक्स कर दो, ठीक, कि कितना रेसिडुअल हो सकता है। इससे हमारा जो बासमती राइस है उसको एक्सपोर्ट करने में यूरोपियन यूनियन में आसानी होगी, ठीक। साथ ही साथ इन्होंने फिर से एक और बात भी कही कि हम कई सारे जो मिटिगेशन मेजर्स हैं, ठीक है, उनको हम रिजॉल्व करना चाहते हैं यूरोपियन कमीशन के साथ में, और ताकि जो है ये मतलब हम आसानी से ट्रेड कर सकें agriculture कम्युनिटीज़ पे। तो यूरोपियन यूनियन वाले जो ये कमीशन, यूरोपियन कमीशन के जो agriculture के बंदे थे जे डब्ल्यू जी, इन्होंने कहा देखिए हमारे मैंडेट मेरे पास तो नहीं है, ले, लेकिन बाकी जो इश्यूज हैं उनको मैं सॉल्व करने के लिए अपने कंसर्न कंसर्न जो यूरोपियन यूनियन के लोग हैं उनसे बात करूंगा। ठीक, एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे मास्ट्रिच टीपी ट्रीटी हुई थी, संधि हुई थी, उसके अंतर्गत यूरोपियन यूनियन बना था। ये एक राजनीतिक और आर्थिक यूनियन है, सत्ताईस मेंबर्स हैं इसमें, ठीक। और ये लोग जो है ज़्यादातर लोग जो है यूरोपियन यूनियन की यूरोजोन वाली जो है यूरो जो करेंसी है उसको यूज़ करते हैं, ठीक। सब नहीं करते हैं, ध्यान रखना। जैसे ब्रिटेन पहले नहीं करता था, अब तो ब्रिटेन हिस्सा ही नहीं है, ठीक है, ब्रिटेन हिस्सा नहीं। अच्छा, लिस्बन ट्रीटी क्या होता है बताइए? ब्रिटेन से याद आ गया, ब्रेक्सिट से। लिस्बन ट्रीटी और आर्टिकल 50, ये दोनों चीज़ें रिलेटेड हैं, इसलिए पूछा है यहाँ पर। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Tele-Law Programme. अब ये देखो सिंपल सा ये है कि ऑनलाइन यूज किया जा रहा है, ठीक, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का, जैसे कि कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी होते हैं, उनका यूज किया जा रहा है ताकि जो भी वादी है, ठीक, वो अपना ऑनलाइन ही केस को रजिस्टर कर दे प्री लिटिगेशन फेज में, जजमेंट हो गया उससे पहले, ठीक, और एक्सपर्ट्स की मदद उसको मिल जाए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, ठीक, आपका टेलीफोन के थ्रू, वहीं पे जो है अपना रिमोट एरिया में ग्रामीण क्षेत्रों में बैठे कैमरे के सामने, और इधर बैठ जाए एक्सपर्ट बैठ जाए, और वहीं से जो है सारी सहायता लेते हुए केस को फिर जो है सॉल्व करने में आसानी हो, ऑनलाइन खर्चा बचे जो गरीब लोग हैं, ठीक, खर्चा बचे और समय भी बचे। कई लोग को मान लीजिए कि पहले क्या होता था, जब उत्तर प्रदेश एक था, आप समझना मेरी बात, तो हाई कोर्ट जो होती थी इलाहाबाद में होती थी, नैनीताल वाले लोग मतलब कि उत्तराखंड वाले लोग जो अब हो गए उनको जाना पड़ता था इलाहाबाद। अगर किसी ने केस कर दिया, किसी धन्ना सेठ ने कि भैया इलाहाबाद में केस हो गया, तो गरीब लोग जो है वो तो जाने में ही उनकी जो हालत टाइट हो जाती थी। तो इस चक्कर में जो है और जो है वो किया जा रहा है, संशोधन किया जा रहा है, technology का यूज किया जा रहा है कि घर बैठे बैठे प्री लिटिगेशन स्टेज में, मतलब जब लिटिगेशन चल रही है, याचिका याचिका दी जा रही है, उससे पहले जितना भी कार्य हो सकता है, आपको जो है वका, वकील से बात करनी है, अपना केस रजिस्टर कराना, सब कुछ ऑनलाइन हो जाएगा। इसी को बोला जा रहा है Tele-Law, यानी कि टेली मेडिसिन जैसे होता है, मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं हम लोग, ठीक, जो ये टेली कम्युनिकेशन को यूज करते हुए, वैसे लॉ से संबंधित जो है आपका Tele-Law Programme ये चलाया गया है, ठीक। ये प्रोग्राम तो वैसे ministry of law and justice का है, लेकिन इसमें मदद की लिए जा रही है ये जो सीएससी है ना, आपका कॉमन सर्विस सेंटर जो है, आपने देखा होगा गरीब सॉरी ग्रामीण और जो रिमोट एरियाज में कई लोग इंटरनेट खोल के कंप्यूटर से जो है कई लोगों को आपका भूलेख और जो है लैंड रिकॉर्ड्स देते हैं। वैसे ये सारी चीज़ें भी ऑनलाइन जितना भी हो सकता है जो गवर्नमेंट की तरफ से गवर्नेंस जितना भी चल रहा है ऑनलाइन, जिसको ई गवर्नेंस कहते हैं, वो सारी सुविधाएँ सीएससी के ज़रिए दिल, दिलाई जाती हैं। तो यहाँ पर क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ़ लॉ का तो है ये प्रोग्राम, लेकिन जो है आपका ministry of electronics and information technology का भी मदद ली जा रही है, जिसका ये पार्ट है कॉमन सर्विस सेंटर। ठीक, ये पूरा जो है खेल यहाँ पर ये है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया। ठीक, आपका जो सीएससी होता है ये ministry of electronics and information technology के अंतर्गत आया, 2009 में चालू हुआ था ये, और ये एक तरीके की पब्लिक लिस्टेड कंपनी है। ठीक, ministry of law and justice का प्रोग्राम है, लेकिन माइती के साथ में जो है प्री लिटिगेशन स्टेज में काम करता है। और इसमें देखिए यहाँ पे यही है सारा कुछ कि जो है आप जो टेली कम्युनिकेशन एक्सपर्ट है, लॉयर है, यहाँ चालू किया आपने, वॉलंटियर किया, सिटीजन सीएससी सेंटर गए, वहाँ रजिस्टर कर दिया, और सिटीजन अराइव स्पेसिफिक डेट और टाइम पे कंसल्टेशन के लिए आ जाता है, फिर उसको एक्सपर्ट से बात होती है, रिसिप्ट से बात होती है और केस क्लोज कर दिया जाता है। ठीक, तो ये काफ़ी अच्छा है। इससे एक चीज़ हो रही है, पता क्या, जैसे कहा जाता है ना कि जस्टिस डिलेड, अगर जस्टिस लंबित है, डिले हो रही है, तो जस्टिस डिनाइड है, मतलब जस्टिस मिला नहीं फिर। और जस्टिस, राइट टू जस्टिस जो है, मुझे जहां तक याद आ रहा है, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है हमारे संविधान का, ठीक है ना। राइट टू स्पीडी डिलीवरी जस्टिस जो है, ये एक हमारा मूल संरचना है, बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे संविधान का। तो ये जो है फंडामेंटल राइट हुआ कि मिलना चाहिए उनको सभी को। तो इसमें एक चीज़ ये है कि वहीं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और टेलीफोन का यूज़ करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है, जो लोग गरीब हैं, दलित हैं, कमज़ोर हैं, अगम्य समूह है, मतलब जो लोग नहीं जा सकते हैं समुदाय, बाकी लोग जो है इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसमें सभी जो मार्जिनलाइज्ड डिसएडवांटेज, जो वंचित जो हैं कम्युनिटीज़, सबका होता है, इसमें उद्धार हो रहा है। और साथ ही साथ अभी 633 डिस्ट्रिक्ट में है आपका, पचास हज़ार सी एस सीज हैं चौंतीस स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में, 115 डिस्ट्रिक्ट्स जो एस्पिरेशनल आकांक्षी डिस्ट्रिक्ट भी इसमें इंक्लूडेड हैं। समय बचता है, मनी बचता है, इसमें लीगल एडवाइस सब कुछ मिल जाती है। और देखा जाए तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो 16 है, उसमें ये कहा गया है कि हमें संवर्धन करना चाहिए शांतिपूर्ण और इंक्लूसिव यानी कि समावेशी समाज को बनाना, साथ ही साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट कराना, सतत विकास कराना। और इसमें यह है कि हम प्रोवाइड करें एक्सेस टू, मतलब कि सबको न्याय मिले, सबको एक्सेसिबिलिटी उसकी मिले, और हम बिल्ड करें इफेक्टिव यानी प्रभावशाली, अकाउंटेबल यानी कि जवाबदेही और इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन, ऐसे संस्था बनाएं जो कि समावेशी हो, सब लोग उसका जो है वो ले सकते हैं फायदा, सब लोग को बेनिफिट मिले। ठीक, तो ये क्या एनेबल करता है कि आप लीगल एडवाइस ले सकते हो, ठीक है, without wasting precious time and money. और ये सर्विस जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है जिन उनके लिए जो लोग भी, जो मैंने पढ़ाया हुआ है वैसे कि लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट जो ना एक्ट है, ठीक है, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा, डीपीएसपी जो राज्य की नीति निर्देशक तत्व है हमारा, उसमें आर्टिकल नंबर 39 ए है, उसमें लिखा हुआ ना फ्री लीगल एड, तो उसको पूरा करने के लिए सरकार ने एक लॉ बनाया जिसका नाम है लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट। इसमें नालसा बनता है नेशनल लेवल पे और सालसा टाइप से होता है स्टेट लेवल पे। लोक अदालत भी इसी लॉ के अंतर्गत आता है। तो उसमें 12 सेक्शन धारा बारह है उसमें उसमें ये कहा गया जो लोग भी उसके लिए एलिजिबल होते हैं तो उनको तो फ्री लीगल एड मिल जाता है और बाकी लोग को बहुत ही कम पैसे में जो है ये वाली जो है प्रोग्राम के अंतर्गत सहायता प्रोवाइड की जाती है। अगला देखिए जो हमारा टॉपिक है, सिंपल सा यहाँ पे क्या हो रहा है कि यूएसए ने कहा कि हम डोनेट करेंगे वैक्सीन, बहुत ज़्यादा इसने वैसे ही वो कर ली है, अपने पास इकट्ठा कर रखी है, सड़ रही हैं इतनी ज़्यादा है, ठीक। तो इसने अभी दी भी थी बारह कई देशों को, India के भी इसने वादा किया है, पाकिस्तान को तो दे भी चुका है, ठीक है। तो डोनेट करने की बात करी, लेकिन डोनेट खुद तो नहीं कर रहा है यूएसए। यूएसए के यहाँ कुछ कंपनियां हैं जैसे कि मॉडर्ना हो गया, फाइजर हो गया, जॉनसन एंड जॉनसन हो गया, ठीक। तो ये वाली कंपनियां जो हैं ये जो है डोने वहाँ पे आके यहाँ पे वितरण करेंगी। तो हो क्या रहा है, एक चीज़ होती है क्षतिपूर्ति वाली। तो India में मान लीजिए India ने बुलाया और India ने इस यूएसए ने तो वादा कर दिया कि हम डोनेट करेंगे, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट से जो ये कंपनियां हैं वो ये चाहती हैं कि भैया आप हमें क्षतिपूर्ति संबंधों में से मतलब इशू जो है वो हमारे सॉल्व कर दो। अब ये क्षतिपूर्ति वाले जो इशू है वो क्या है, Indemnity इशू ये है कि मान लीजिए भारत ने, गवर्नमेंट ने कहा कि आओ यहाँ पे आप लोग वैक्सीन दो अपनी अपनी, तो मान लीजिए इसके कोई साइड इफेक्ट हुए या जो भी कोई भी क्षति हुई तो उसकी पूर्ति ये कंपनियां नहीं, ये India वाले करेंगे, इंडियन गवर्नमेंट करेगी। ये चीज बात हो रही है। अब इसमें मामला फंस गया, यूएसए ने कहा कि हम देंगे India वालों से, और ये वाली कंपनियां कह रही कि ये वाले जो इश्यूज हैं ये पहले सॉल्व कर दो तब हम आपको यहाँ पे India में प्रोवाइड करेंगे। तो ये सब की वजह से क्या हो रहा है कि जो डो, डोनेशन जो वैक्सीन के थे डोजेस के वो सब डिले हो गए हैं। सिंपल सी यहाँ पे एक बात है और इसमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अच्छा, लेकिन मैंने क्वेश्चन इसमें ढूंढ लिया कुछ तो इसमें बताऊंगा आपको। देखिए यूएसए वैसे तो जो है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कर्क रेखा है उसके ऊपर होता है, लेकिन जो ऑफ शोर ये हवाई होता है ना, यहाँ पे प्रशांत महासागर में होता है ये, ये जो है आपका इसके थ्रू जो है आपका वो पार हो जाता है, ठीक। अगर आप इसको ऐसे देखो तो यहाँ तक तो कोई भी आपको दिखेगा नहीं, सॉरी यहाँ तक तो कोई, अरे यार चल जा, यहाँ तक तो कोई नहीं दिखेगा, लेकिन हवाई जो ये है आइलैंड्स हैं ये क्योंकि यूएसए का पार्ट है तो इससे जरूर जो है काटते हुए निकलती है कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो कभी क्वेश्चन पूछ ले तो उसका ध्यान रखना और मैप को बड़े अच्छे से देखा करो, ठीक। तो यही जॉनसन जॉनसन इन सबसे बात हुई थी, उन्होंने यही कहा है कि भैया हमको Indemnity वाले इशू सॉल्व कर दो, जिसमें कि भारत में अगर बुलाया जा रहा है तो भारत गवर्नमेंट जिम्मेदारी ले, अगर वहाँ किसी को साइड इफेक्ट हो जाए कोई हमारी वैक्सीन लगाने से, हम क्या लें, ये वाली बात है। इस और एक्सेप्शन देखिए इसमें है, लेकिन एक्सेप्शन में ऐसा होता है कि ज़्यादातर जो है फिर लोग, अच्छा गवर्नमेंट भी ये कहेगी यार हमने यूएसए ने कहा हमने बुला लिया, और मान लीजिए कोई साइड इफेक्ट हो कोई मर मरा गया भैया तो हम हम क्यों जिम्मेदारी लें यार, तो मतलब तुम डोनेट भी कर रहे हो हमको जो है यहाँ पे जो है कोई हो जाए तो हम जिम्मेदार हो जाएं, तो इसकी वजह से ये काफ़ी यहाँ पे इशू हो रहा है। अगला जो हमारा टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Zika virus से। अब देखो ये 2018-18 में जब ये वाला चल रहा था Zika virus वाला, तब ये क्वेश्चन यहाँ पे उसने पूछा भी था UPSC ने। यही मैं आपसे कहता हूँ इंटरलिंकिंग जरूर करा करिए। इस Zika virus को फैलाने के लिए मच्छर जो है, मच्छर का एक टाइप होता है एडिस एगिप्टी, ठीक, एगिप्टी करके होता है। ये मच्छर जो है Zika भी करता है, ठीक, अलग अलग न्यूज में आ रहा था। और ये मच्छर ही जो है डेंगू भी करता है और ये मच्छर जो है चिकनगुनिया भी करता है। अब उसने अंत क्या वहां बोल लिया, उसने जो है चार ऑप्शन दिए ए बी सी डी, और उसने जो है बीमारियां दी तीन तीन करके अलग अलग। और उसमें पूछा बताओ कि एडिस एगिप्टी कौन सा कॉम्बिनेशन ऑफ बीमारी जो है किसी ऑप्शन में जिसको तीनों को ही करता है। अब ये जब तक आप इंटरलिंकिंग वाली चीज आपने नहीं करी है, नहीं आप उसको सीख रहे हो, तब तक आप नहीं कर पाओगे। UPSC मैं आपको बता रहा हूँ इम्पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन उसको पॉसिबल करने के तरीके अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। और खाना पूर्ति प्लीज करना मत यहाँ पर। मैं ये चाहता हूँ कि UPSC की अगर करना तो मैं जितने गाइडेंस भी दे रहा हूँ उसकी सेल्फ स्टडी अगर आपने करी नहीं तो ये समझ लेना स्पून फीडिंग से कोई आज तक निकाल नहीं पाया है। ये देखो ये जो है टफ हार्ड ट्रुथ जो भी कहो, लेकिन इसके बाद जो है ट्रुथ उसमें जुड़ा हुआ है। और मैं आपको कभी भी गलत गाइडेंस दूंगा नहीं, क्योंकि मैं जो है धोखे में रखता नहीं हूँ किसी को। साफ बात बता दे रहा हूँ, जितना भी गाइडेंस मिल रहा है बस वहां तक नहीं, उसके बाद मैं चाहता हूँ अगर मैं सौ परसेंट हूँ तो आपको दो सौ परसेंट करनी पड़ेगी तैयारी। क्यों? क्योंकि आपको एग्जाम देना है और जो है गाइडेंस के साथ में सेल्फ स्टडी बहुत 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 ज़्यादा जरूरी है। राइट गाइडेंस मिल रहा है तो राइट सेल्फ स्टडी भी होनी चाहिए प्लीज़, ठीक। बाद में प्लीज़ भी मैं ही मुझसे ही बुलवा लेते हो यार, क्या चाहते हो। देखो जो Zika virus है अभी Kerala में पंद्रह केसेस इसको डिटेक्ट किए गए हैं। ये Zika जो है वायरस एक इन्फेक्शन है, मॉस्किटो के द्वारा फैलता है, मॉस्किटो के द्वारा फैलता है फैलता है। और मान लीजिए मॉस्किटो ने जो है काट लिया किसी व्यक्ति को, अब वो व्यक्ति जो है आपका किसी के साथ में मान लीजिए उस व्यक्ति से प्रेग्नेंट लेडी में चला जाता है, ये मतलब ये कहा गया है कि यौन रूप से भी प्रसारित हो जाता है ये, ठीक, सेक्सुअली भी जो है ट्रांसमिट हो गया। अब प्रेग्नेंट वीमन से जो बच्चा होगा उस बच्चे में क्या देखा गया है कि जो उसका हेड होता है, ब्रेन का डेवलपमेंट ठीक से नहीं हो जा हो पाता है, तो हेड मान लीजिए ऐसे होना चाहिए, ठीक, बड़ा सा, तो वो दबा हुआ सा होता है, इसको बोलते हैं माइक्रोसेफली। माइक्रोसेफली बोला जा रहा है। ये काफी पीछे था और ब्राजील में बहुत ज्यादा देखा गया था पीछे 2018-18 में, ठीक। तो ये चीज है, तो दो तरीके से फैलता है, एक तो मॉस्किटो फैला दे रहा है और फिर जब आ, किसी मैन वीमेन में आ गया तो वहां से फिर वीमेन में चला गया तो जो है सेक्सुअली चला जाता है, ये मैन टू मैन भी जा रहा है, ये वाली चीज़ है। और अभी इसकी कोई भी वैक्सीन वो सब कुछ है नहीं, तो ये सिम्टम्स को खाली दबाने की यहाँ कोशिश की जाती है, मतलब कि पानी ज़्यादा पियो, दवाइयाँ लो, वही सब चीज़ें।
तो ये वाली बात है। और इसमें वायरल इन्फेक्शन है, एडिस एगेप्टी करता है जो कि डेंगू और चिकनगुनिया भी करता है, और सेक्सुअली भी ये जो है ट्रांसफ़र हो जाता है। पहली बार युगांडा उन्नीस सौ सैंतालीस में देखा गया था बंदरों में, ठीक। फिर उसके बाद जो है ये ह्यूमंस में पाँच साल के बाद ही आ गया। अब ये कैसे आया आप समझ सकते हो, ठीक। और दूसरा ये है कि स्पोरेडिक केसेस जो है आपके कई सारे छिटपुट केसेस होते रहे। प्रशांत महासागर में आइलैंड ऑफ याप जो है इसमें आउटब्रेक पहली बार देखा गया फर्स्ट आपका 2007 में, ठीक। 2015 में बहुत बड़ा आउटब्रेक हुआ था ब्राज़ील में। Zika virus पे माइक्रोसेफली वाली बात आ गई थी, बेबीज़ जो है उनके छोटे और अंडर डेवलप्ड जो है आ, मतलब अविकसित दिमाग हो रहे थे। और Zika virus काफ़ी खतरनाक है, माइक्रोसेफली वाली बात तो आपने सुनी ली, प्रेग्नेंट वीमेन जो इन्फेक्टेड होती है उससे ये हो जाता है। और ज़्यादातर देखा गया वायरस जो है कंसिडर डेंजरस तो नहीं है, लेकिन आ, कि, लेकिन प्रेग्नेंट वीमेन के लिए तो है भाई, बच्चे की पूरी ज़िंदगी वैसी हो जा रही है यार। तो ये वाली बात है। कुछ कंट्री जैसे कि जहाँ पे Zika का आउटब्रेक हुआ, ब्राज़ील हो गया, और वहाँ पे एक स्टीप इंक्रीज हुई थी गुलियन बारे जो है इस सिंड्रोम में, ठीक। इसमें क्या होता है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, यानी कि एक तंत्रिका संबंधित विकार है जिसमें कि लकवा मार जाता है, डेथ हो जाती है, डब्ल्यू एच ओ ने बोला था, ठीक। तो Zika जहाँ पे हुआ वहाँ पे ये चीज़ें भी आ रही हैं। तो एक माइक्रोसेफली के अलावा गुलियन बारे सिंड्रोम भी हो रहा है। और 2017 में ब्राज़ील ने कंफर्म किया था यूएस नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कि जो फैटेलिटी रेट है, मतलब जिनको हो जा रहा है उसमें से अगर 100 लोग को हो रहा है तो आठ दशमलव तीन लोग तो जो है मर जा रहे हैं इसमें, ठीक। तो दो तरीके से हो सकता है ट्रांसमिट, एक तो जो है मच्छर से हो गया ह्यूमन को, और ह्यूमन से जो है आपका ह्यूमन टू ह्यूमन हो गया प्रेग्नेंट लेडी, और उससे देखिए ये जो है आपका बच्चा जो है उसके अंदर माइक्रोसेफली यानी कि जो दिमाग है अविकसित दिमाग और छोटा सा हो जाता है सर, मतलब इस तरीके से हो जाएगा। अगर मान लीजिए ऐसा होना चाहिए तो ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। और ये चीज़ देखिए इसको दर्शाया गया है, ये भी काफ़ी खतरनाक सा लग रहा है। इसमें सिम्टम देखिए ज़्यादातर तो सिम्टम आते ही नहीं है इस वायरस की वजह से, ठीक। कुछ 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 जिनको आते हैं उनका क्या है, फ्लू हो गया, फीवर है, शरीर में दर्द है, सिर दर्द है, और सिम्टम जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाए तो मेडिकल एडवाइस भी लेना पड़ता है। रैश वैश पड़ जाते हैं शरीर पे, जैसे कि डेंगू में हो जाता है, कंजक्टिवाइटिस भी हो सकता है पेशेंट को। कंजक्टिवाइटिस की हिंदी बहुत ही सरल है, नेत्र संश्लेष्मला शोथ, ठीक, नेत्र संश्लेष्मला शोथ भी हो सकता है आपको, और इन्फेक्शन ही तो होता है, ठीक है। और इंक्यूबेशन पीरियड जो है इसका आपका time from exposure to symptom तीन से चौदह दिन होता है। और इसको ट्रीट करने के लिए कोई वैक्सीन, कोई ट्रीटमेंट नहीं है। और Zika virus जो है काफ़ी वाइल्ड माइल्ड होते हैं इसके जो है सिम्टम्स। आप रेस्ट करिए, काफ़ी पानी पीजिए, कॉमन पेन और फीवर मेडिसिन लीजिए, डब्ल्यू एच ओ यही कहता है। India में देखा जाए तो उन्नीस सौ बावन तिरपन में पहली बार रिकॉर्ड हुआ था Zika virus. अगर ये कह दे कि अभी देखा गया है 2000 के बाद, ऐसा नहीं, उन्नीस सौ बावन, क्योंकि UPSC ऐसे ही पूछेगा। एक बार भी अगर आपने पढ़ा होगा तो आप आइडेंटिफाई कर लोगे। फिर 2018 में 80 केसेस राजस्थान में हुए थे, 2017 में भी हुए थे, 2017 में तमिलनाडु, गुजरात, इन सब में भी हुए थे। और अभी कहाँ हुआ है? कर्नाटका में हुआ है, नहीं सॉरी Kerala में हुआ है।
ठीक, ये बात है। और आगे हम लोग अपने फेवरेट सेक्शन पे जिसका नाम है कॉमन आईएसपी से, इसमें हम लोग प्रीलिम्स के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने चाहिए ऑब्जेक्टिव वाले, वो समझते हैं। देखिए खादी प्राकृतिक, अब इस नाम से आप लोग को बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा होगा कि ये एक गोबर से बने, गाय के गोबर से बने पेंट का नाम है। तो ये भारत का पहला पेंट है जो कि गाय के गोबर से बना हुआ है। ठीक, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और इस पेंट को लॉन्च करने का दो उद्देश्य हैं, एक तो फार्मर्स की इनकम बढ़े, बिल्कुल सही बात है, और दूसरी चीज़ है कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, जो लोग लेके बेचें वो उनका जो है स्वरोजगार बने, बहुत अच्छी बात है। ठीक, तो ये दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि मोदी जी जो हैं इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो देखिए ये ठीक बात नहीं है, ये गलत है स्टेटमेंट, और तीसरा वाला गलत है, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। इसके जो आ, मतलब एम्बेसडर हैं वो हैं नितिन गडकरी जी, जो कि हमारे एमएसएमई के मिनिस्टर हैं। खादी प्राकृतिक पेंट जो कि गाय के गोबर से बनता है। अगला जो हमारा टॉपिक है, क्वेश्चन है, वो है आपकी मत्स्य सेतु से संबंधित। ठीक, मत्स्य सेतु ये तो समझ में आ रहा मछली संबंधित, लेकिन ये एक ऐप है और इसको क्रिएट किया है किसने? आपका ICAR Central Institute of Fresh Water Aquaculture Bhubaneswar ने। क्या ये सही है? भुवनेश्वर में है ये वाली इंस्टीट्यूट? बताइए, क्या ये इंस्टीट्यूट भुवनेश्वर में है? ठीक, तो ये पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि इसका मेन एम जो है, टारगेट उद्देश्य ये है कि किसान, ऐसे किसान जो एक्वा फार्मर्स हैं, फ्रेश वाटर agriculture की technology उन तक पहुंचाई जाए ताकि वो लोग जो है उसको यूज़ करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा इनकम कमाएं। ये स्टेटमेंट तो चलो ठीक लग रहा है। तीसरा स्टेटमेंट है कि जो यूनियन मिनिस्ट्री हमारे फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी, उन्होंने जो है इसको लॉन्च किया है मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप को, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। एक्चुअली यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं और इसीलिए जो है ये ऑनलाइन कोर्स मॉड्यूल है, लोग फार्मर जाएं अपना वहाँ पे देखें दाखें और उसको जो है कैसे ब्रीडिंग करनी है, seed production, grow out culture कैसे करना है, कमर्शियली फ्रेश वाटर है, ध्यान रखना ये जरूरी है, फ्रेश वाटर के लिए है। फ्रेश वाटर क्या, क्या मतलब क्या हो गया कि जो जो है आपकी रिवर का वाटर है उसके लिए होगा ये, ये समुद्र के पानी के लिए नहीं होगा। यहाँ पे देखो यही चीज होती है समझ, बिटवीन द लाइन और एनालिसिस देखना। वहां पे क्या है, आपने इस वर्ड पे अगर ध्यान नहीं दिया तो वहां पे आपसे पूछ लेगा ये इसकी जो ऐप है इससे आप समुद्र में भी आप कर सकते हो जो है, या फिर ऐसे भी ना पूछे तो बोल देगा कि जो है आंध्र प्रदेश के जो तटीय क्षेत्र में वहां पे आप कर सकते हो समुद्र में, ऐसे करके पूछ लेगा। तो अगर आपने विजिलेंट और डिलीजेंट रहे हो तो आप कर लोगे। ठीक, आज का जो हमारा फ्री वाला क्वेश्चन है, फ्री क्वेश्चन मैं बोलता हूं लेकिन इसको प्रैक्टिस करना मैं आपको बता रहा हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके मतलब इस चीजों के लिए लोग हजारों रुपए लेते हैं, ठीक है ना, और फिर भी कुछ उनको जो है अच्छी वो मिलती है, तो प्लीज इसको करिए और बहुत अच्छा है। कई लोग इसमें आपस में मदद करते हैं एक दूसरे की, एक दूसरे का। आप लोग से मैं चाहता हूं कि एज ए एग्जामिनर भी समझो कि क्या चीज लिख रहा, लिखना चाहिए था, कैसे कौन लोग लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, और तो आपका जो है पढ़ने का, सोचने का होराइजन बढ़ेगा नए नए तरीके होगा और आपस में एक दूसरे से सीखोगे, जो कि मेन ऑब्जेक्टिव है मेरा इसका कराने का। कई कई बार मैं भी इसको जवाब देता हूँ, लेकिन फिर भी जो है आप लोग करें तो वो ज़्यादा अच्छा है। Daily UPSC mains GS answer writing free practice होती है। 10 जुलाई का जो आज का क्वेश्चन है वो क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा टफ दिया है आज कुछ, लेकिन मैंने बता दिया इसके बारे में, तो कंटेंट की दिक्कत तो नहीं है आपके पास। मैं चाहता हूँ कि आप लोग लिखो, लिखना स्टार्ट करो। जिसने लिखा नहीं वो प्रीलिम्स पार कर लोगे, उसके बाद क्या बैठोगे क्या यार? प्रीलिम्स तो खाली फिल्टर है, उसके बाद तो यार आपको जो रैंक तो यार मेंस का एग्जाम दिलाता है ना। और एक चीज समझ लेना, कट ऑफ से जिस भी कैटेगरी के भी हो, ज्यादा मतलब सोचने की जरूरत नहीं कि हम जो है इधर जो है कट ऑफ जनरल वाले के लिए ज्यादा है तो हम जो है सेफ है, नहीं, प्लीज सभी को मैं सचेत कर रहा हूं यहाँ पर, जो भी आपकी कट ऑफ है उससे कम से कम 50 नंबर आपके ऊपर आने चाहिए मेंस, ऐसा लिखना है आप लोगों को। तो क्योंकि क्या होता है, ज्यादातर के क-, जो मेंस की कट ऑफ होती है और जो फाइनल कट ऑफ होती है उसमें 200 नंबर का गैप होता है interview के बाद, ठीक। तो interview में आपके 200 से ज्यादा नंबर लाना बहुत बड़ी बात होती है। तो अगर आपने 50 के ऊपर नंबर नहीं लाए तो आपका फिर लिस्ट से नाम आएगा नहीं, फिर से आप वापस पूरी प्रक्रिया करनी पड़ेगी। तो मेंस में आंसर राइटिंग का बहुत बड़ा महत्व है और इसको जो है आप लोग कोई भी अगर ये सोच रहा है कि जो है फ्री है यार क्यों करना है, तो ये अपने आप से आप चीटिंग कर रहे हो, मुझसे नहीं कर रहे हो, ठीक। क्वेश्चन आज का जो है वो ये है कि न्याय में देरी न्याय से वंचित करना है, यानी कि justice delayed is justice denied. आप इससे क्या समझते हैं? तो ये एक पहला पार्ट हो गया। और दूसरा पार्ट क्या है कि क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूशनल मेजर्स हैं, ठीक, जैसे मैंने आपको, अ, बेसिक स्ट्रक्चर ये सब चीज़ बताई, और क्या इनिशिएटिव भारतीय कंटेक्स्ट में संदर्भ में लिए गए हैं, कमेंट करना है आप लोग को। तो इसी के साथ आज का हमारा सेशन खत्म होता है। आप लोग को अगर पसंद आए तो लाइक बटन तोड़िए, शेयर सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ताकि ये जो हमारा मिशन है ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक जो है शिक्षा को फ्री में पहुंचा कर उनका सिलेक्शन कराने का वो पूरा पूरा होना हो सके, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। और आप लोग के चलिए कल मिलेंगे फिर से सुबह छः बजे, द-, सुबह दस बजे, सॉरी दस बजे हो चुका है हम लोग का अब नया टाइमिंग, ठीक। तब तक के लिए लेते हैं आप लोगों से अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।